श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों। दोस्तों, छत्तीसगढ़ के रायपुर ज़िले के कोकड़ी गांव में चल रही श्री आशुतोष शिव महापुराण कथा के छठे दिन की कथा आज पूर्ण हो चुकी है। दोस्तों, यदि किसी कारणवश आप आज की कथा का श्रवण नहीं कर पाए हैं तो इस छोटी सी वीडियो में संपूर्ण कथा का रसतत्व है। तो दोस्तों, वीडियो अंत तक देखें। अंत में मकर संक्रांति पर करने वाला एक उपाय भी बताया है। कथा के प्रारंभ में गुरुजी ने कहा कि हमने व्यासपीठ से कभी यह ना बोला कि आप अपना घर परिवार छोड़कर किसी तीर्थ स्थान में या किसी एकांत में जाकर पूजा पाठ करो। हमने यह कभी नहीं बोला। हमने यही बोला है कि आप घर में रहकर, परिवार के साथ रहकर भगवान की भक्ति करो, क्योंकि घर परिवार व्यापार सभी संभालना है। और यह करते करते अगर आप एक लोटा जल भी शंकर जी को समर्पित करते हैं तो यही आपकी पूजा, आपकी भक्ति है। अगली जानकारी में गुरुजी ने कहा कि ज़िंदगी में चाहे कितना भी दुख आ जाए, कितनी भी तकलीफ आ जाए, कितनी भी परेशानी आ जाए या कितना भी कर्जा हो जाए, लेकिन आप जब आपके दरवाजे पर कोई आए तो उसके सामने जब आप उसका दरवाज़ा खोलें तो खुशी मन से खोलना, उसके सामने अपना दुखड़ा मत रोना, क्योंकि कोई आपका दुख दूर नहीं करेगा, बल्कि आप पर हंसेंगे और आपके, आपका मान सम्मान नहीं करेंगे। अगर आपको ज़्यादा ही दुख तकलीफ आ जाए तो आप अपने भोलेनाथ के पास जाना, एक लोटा जल समर्पित करना और अपना सारा दुख उसी से कहना, वही आपका दुख दूर करेगा। पड़ोसी, कुटुंब, परिवार कोई दुख दूर नहीं कर सकता, कोई आपका दुख नहीं काट सकता, क्योंकि कर्म का लिखा कोई भी नहीं काट सकता, वो आपको स्वयं को काटना पड़ता है, खुद को समाप्त करना पड़ता है। जब हम कर्म करते करते भगवान को समर्पित होकर करते हैं तो भगवान फिर उस कर्म का फल हमें जरूर देता है और हमारे दुख भी वही काटता है। बढ़ते कथा की अगली जानकारी की ओर। अगली जानकारी में गुरुजी ने कहा कि कई लोग कहते हैं कि एक लोटा जल चढ़ाने से क्या होता है। जब आप शिवलिंग पर एक लोटा जल चढ़ाते हो तो शिव जी पर लगा हुआ चंदन धुल जाता है, शिव जी पर चढ़ा हुआ चावल धुल जाता है, शिव जी पर चढ़ी हुई बेलपत्र धुल जाती है, उन पर चढ़ा हुआ दही, दूध, घी सब धुल जाता है। उसी तरह लोटा जल चढ़ाने से हमारे कर्म में जो दुख की लाइनें होती हैं वह भी धुल जाती हैं। फिर गुरुजी ने कहा कि हम ऐसा नहीं कहते कि आप पैसे ना कमाओ, लेकिन एक लोटा जल शिवलिंग पर जरूर चढ़ाओ, क्योंकि आय के साथ साथ उम्र भी बढ़ रही है। आप पैसे तो बहुत कमा रहे हैं, लेकिन आपकी उम्र भी बढ़ती जा रही है, इसलिए कर्म के प्रति जागरूक होते हुए भगवान की पूजा करो, तभी असली सुख प्राप्त होगा। बढ़ते कथा की अगली जानकारी की ओर। गुरुजी ने कहा कि सब लोगों को यही लगता है कि हमारा दुख बड़ा है, दूसरों का दुख छोटा है, पर ऐसा कभी ना सोचे। जब शिव जी के मंदिर जाए तो सबसे पहले शिव जी से यही बोले कि सर्वे भवन्तु सुखिना। बढ़ते हैं पहले पत्र की ओर। पहला पत्र जो कि गीता जी साहू लाई हैं, उन्होंने लिखा। बढ़ते कथा के अगले पत्र की ओर। यह पत्र गीता जी साहू लेकर आई। उन्होंने लिखा कि शिव जी की महिमा का क्या बखान करूं गुरुदेव, मेरा लड़का 2018 में नीट की एक कोचिंग करने के लिए दुर्ग गया था। दोस्तों के साथ मोटरसाइकिल से एक्सीडेंट हो गया। दोस्तों ने उसके एक्सीडेंट हुआ, इसके बारे में किसी को कुछ नहीं बताया। फिर दो दिन के बाद जब उसे बिलासपुर के हॉस्पिटल में भर्ती किया गया तो वहाँ के डॉक्टरों ने फ़ोन लगाकर बताया कि आपका बेटा कोमा में चला गया है और वेंटिलेटर पर पड़ा हुआ है। तभी हम लोग हॉस्पिटल गए और उसकी अवस्था को देखकर बहुत दुखी हुए। वहाँ पहुँचने पर डॉक्टरों ने हमसे कहा कि हम इसे 21 दिन तक वेंटिलेटर पर रखेंगे। उसके बीच में भी हमारी कोई जवाबदारी नहीं, अगर इनकी सांस वांस कम हो, ज़्यादा हो जाती है तो। 21 दिन के बाद हम जैसी भी अवस्था में रहेंगे, हम यह आपको दे देंगे। गुरुदेव, हम प्रतिदिन शिव भजन और कथा तो सुनते थे, पर कभी शिवालय नहीं गए, कभी जल चढ़ाने का ऐसा विचार मन में ही नहीं आया। बाबा ने हमें सब कुछ दिया था। हम सोचते थे कि बाबा की भक्ति ही, बस कथा सुन लेते थे। उस दिन हमें पता चला कि एक लोटे जल का क्या महत्व होता है। मैं और मेरी बेटियाँ सब एक लोटा जल लेकर शिवलिंग पर चढ़ाने जाते और वह जल झेल कर लाते, फिर बेटे के शरीर पर लगा देते थे। गुरुदेव बाबा की ऐसी कृपा हुई कि 21 दिन तो दूर, तीन दिन में ही उसके शरीर ने काम करना प्रारंभ कर दिया और वह ठीक होने लगा। डॉक्टर ने कहा था कि उसके सिर पर बहुत चोट है, उसकी याददाश्त चली जाएगी, पर बाबा की ऐसी कृपा हुई कि मेरा बेटा पहले जैसा था वैसा का वैसा ही हो गया। कथा पांडाल में धोख लगाने आई हूँ। बढ़ते हैं अगले पत्र की ओर। अगला पत्र जो कि सावित्री बाई साहू कोकड़ी बिलासपुर ज़िले से लाई थी, उन्होंने अपने पत्र में लिखा, गुरुदेव, बाबा की कृपा का क्या बखान करूँ। उधर में बच्चादानी खराब हो चुकी थी। डॉक्टरों को दिखाया तो डॉक्टर ने कहा, बच्चादानी जल्द से जल्द निकालनी पड़ेगी, क्योंकि वह बहुत ख़राब हो चुकी थी, सड़ चुकी थी, उससे इन्फेक्शन फैलने का डर था। गुरुदेव, मैंने डॉक्टर से पाँच दिन की दवाई लेकर घर आ गई और डॉक्टर से पाँच दिन बाद ऑपरेशन का बोला। टीवी पर आपकी कथा सुनी। पहली बार मैं शिव मंदिर में जल चढ़ाने उस दिन गई जिस दिन डॉक्टर ने मुझसे ऑपरेशन का बोला और बाबा के शिवलिंग को स्पर्श करते हुए कहा, बाबा मुझे संभाल लेना, मैं कहाँ जाऊँ, मैं किसी को नहीं जानती हूँ। मेरा ऑपरेशन का बोल दिया है, आप हो जो मुझे संभाल लोगे। एक लोटा जल चढ़ाया और वहीं बैठकर उस जल का आचमन किया और बेलपत्र भी खाई और चार दिन तक लगातार यही काम किया। पांचवें दिन डॉक्टर के यहाँ गई, डॉक्टर ने जांच करवाई तो डॉक्टर खुद आश्चर्य में पड़ गया कि बच्चादानी बिल्कुल ठीक हो चुकी थी, उसमें किसी प्रकार का कोई पस नहीं पड़ा हुआ है। आभार व्यक्त करने कथा पांडल में आई हूँ। कथा की अगली जानकारी में गुरुजी ने कहा, कि हमारा सनातन धर्म हमें यह नहीं सिखाता कि हम किसी के धर्म की या किसी समुदाय की किसी की भी हँसी उड़ाएँ या फिर किसी व्यक्ति की भी हँसी उड़ाए जिसके हाथ पाँव से विकलांग हो या फिर कोई मोटा पतला हो। हमें किसी की हँसी नहीं उड़ाना चाहिए क्योंकि यह सब भगवान के बनाए हुए ही हैं। अगली जानकारी में गुरुजी ने कहा कि एक बाप अपने बेटे के लिए क्या नहीं कर सकता है। एक बाप के अगर भूख भी लगती है तो वह सहन करता है, वह अपने बेटे के लिए पैसे जमा करता है। उसी पर गुरुजी ने अपनी कहानी बताई कि जब हमारे पिताजी चने का ठेला लगाते थे तो उसे धकाकर पान चौराहे तक लाते थे। उस समय हमारे पिताजी की आँखों का मोतियाबिंद का ऑपरेशन हुआ और हम स्कूल में पढ़ते थे और स्कूल से पढ़ते पढ़ते हम ठेला धकाकर पान चौराहे तक जाते थे। जब हम पान चौराहे पर चने का ठेला लगाते थे तो हमारे पिताजी को कितनी बार भूख लगती थी और हम, मेरे बड़े भैया उनसे कहते थे कि पिताजी आपको भूख लगी है तो आप थोड़े से चने खा लो। तो उस पर हमारे पिताजी का शब्द होता था कि दो रुपए के चने बिगड़ जाएँगे, दो रुपए आएँगे तो घर में काम आएँगे। ये होता है एक पिता जो खुद भूखा रह लेता है लेकिन अपने बच्चों के लिए पैसा जोड़ता है। बढ़ते हैं आज की कथा की अगली जानकारी की ओर। अगली जानकारी में गुरुजी ने कहा कि आज हम बहुत खुश होते हैं जब यह इतने पत्र पढ़ते हैं और उस पर गुरुजी ने कहा कि बहुत सारे लोग पूछते हैं कि शिव पुराण सुनने से क्या होता है, तो हम कहते हैं कि शिव पुराण समर्पण की भावना देता है। आजकल के नवयुवक बेटा बेटी जो गलत रास्ते पर भी चले गए थे वो सही रास्ते पर आ गए और अपने माँ बाप के प्रति उनका प्यार बढ़ा है, उनका वात्सल्य बढ़ा है, उनका प्रेम बढ़ा है, उनका त्याग बढ़ा है। तो शिव पुराण कथा हमें समर्पण की भावना सिखाती है। बढ़ते हैं अगले पत्र की ओर। अगला पत्र जो कि दीपिका कल्याण लाई है, कुरुक्षेत्र हरियाणा से आई है। उन्होंने लिखा कि गुरुजी मेरा भाई पाँच वर्ष का है, वह ना सुन सकता है, ना बोल सकता है, ना चल सकता है और वह दिमाग से भी कमज़ोर है। गुरुजी हमने आपकी कथा में सुना था कि एक लोटा जल सारी समस्याओं का हल। फिर हमने विचार किया और हमने भी शिवलिंग पर जल समर्पित करना और बेलपत्र चढ़ाना प्रारंभ किया। जल झेल कर लाती और बेलपत्र मेरे भाई को देना प्रारंभ किया। गुरुजी जो भाई मेरा बोल नहीं सकता था, चल नहीं सकता था, सुन नहीं सकता था, आज उसकी श्रवण शक्ति धीरे धीरे बढ़ गई है, उसकी वाणी भी धीरे धीरे आ गई है। हम पूरे परिवार के साथ कथा पांडाल में आभार व्यक्त करने आए हैं। बढ़ते कथा की अगली जानकारी की ओर। अगली जानकारी में गुरुजी ने कहा कि कभी भी अपने गुरु, अपने माता पिता किसी के भी पास जाओ तो अहंकार से मत जाना। दोस्तों कल सोमवार है और सोमवार को गुरुजी की आशुतोष शिव महापुराण कथा में ही बताए हुए उपाय बता रही हूँ कि यदि आपका बच्चा बहुत जिद्दी करता है, रात को गंदगी करता है, बिस्तर गीला कर देता है, आप बहुत परेशान हो, वो रात भर रोता रहता है, तो आपको करना क्या है कि शंकर भगवान की जलाधारी से जो जल नीचे गिरता है और वो आगे जाके एक गड्ढे में जाता है, उससे पहले ही आप उसे अपना हाथ रख के वहाँ से जल रोक लीजिए और दो चार बूंदे प्राप्त कर लीजिए और बच्चे के होठों पे लगा दीजिए। बस इतना यह उपाय आप दो तीन सोमवार तक लगातार करेंगे तो बच्चा जो गंदगी करता है बिस्तर में, वह करना बंद कर देंगे। गुरुजी ने एक और अच्छा उपाय बताया है कि यदि आपके लड़का लड़कियों का संबंध टूट रहा हो, कोर्ट में केस चल रहा हो, दोनों पति पत्नी अलग अलग रह रहे हो, तो आपको सिर्फ एक लोटा जल आशुतोष महादेव का नाम लेकर शिवलिंग पर कल सोमवार के दिन समर्पित करना है। कैसा भी कलेश हो खत्म हो जाएगा और वापस से आपकी गृहस्थी जुड़ जाएगी। इस आशुतोष शिव महापुराण में गुरुजी ने एक और बहुत अच्छा उपाय बताया है। यदि आपके शरीर में कहीं पे भी गठान हो, बच्चादानी में या चेस्ट में, तो आपको करना क्या है, आपको शिवलिंग पर पहले एक बेलपत्र चढ़ाना है, फिर उसके बाद एक लोटा जल समर्पित करना है और इस जल को झेल ले और इस बेलपत्र शिव जी से औषधि रूप में प्राप्त कर ले। और यह जब आप जल झेलो तो ओम नमः शिवाय या पंचाक्षर मंत्र या षडाक्षर मंत्र का जाप करें और यह दोनों जल और बेलपत्र लेकर शिव जी के द्वार पर आकर बैठ जाए और वहाँ आकर मणिभद्र का नाम लेकर यह जल का आचमन करें और बेलपत्र खा ले। दोस्तों, गुरुजी ने मकर संक्रांति का भी एक बहुत अच्छा उपाय बताया है। यदि आप चाहते हैं कि आपके घर में कभी भी कैंसर जैसी बीमारी ना हो, लीवर किडनी जैसी कोई बीमारी ना हो, तो आपको मकर संक्रांति के दिन क्या करना है कि आपको जब तिल के और गुड़ के जब आप लड्डू बनाते हो तो उसके अंदर गुप्त लक्ष्मी रखने से यह बीमारी आपके घर में नहीं आती। मतलब आप लड्डू बनाओ, उसके अंदर एक का सिक्का, पाँच का सिक्का दबाकर आप किसी मंदिर या ब्राह्मण को दान दो, आपके घर में कभी ये बीमारियां प्रवेश नहीं करेगी। दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। जय श्री महाकाल।